नमस्कार दोस्तों मेरा नमें विजैक मार आप देख रहे कॉमिक्स पिटारा चैनल को तो चलिए दोस्तों राज कोमिक्स में तिलसमी देव सिरिज की इस संदार कोमिक्स को सुरू करते हैं जिसका नाम है सैतान नागलोग का तो आप देख सकते हैं इसका कभर प्रिस्ट जो क कुछ इस तरह का है तो चलिए इसके संदार स्टोरी को सुरू करते हैं नाग लोग का राजा नाग देव पर सातुले नगरी के राजा सातुले देव की पुत्री राजकुमारी महक के सुंदरे पर हुआ आसत और भगवान बिसनों के साप से वो बन गया एक बिलक्षन मानो त सिंदा बात ना जाने कब होंगे हमारे सुआमी नाग देव की वापसी सभी कार्रे पुर्व की तरह चलने लगे और उसी दिन आखिर आज वो दिन आई ही गया वापस नाग लोग आने के लिए पूरे पांच बरस की परतिक्षा करनी पड़ी है मुझे आज मैं सक्छम हूँ नाग देव की ताकस से टकराने में नाग लोग के रक्षा पर हरी अरे नाग लोग कड़ा कू चमण के तू जल्दी से नाग गुरु नगवे को ये सूचना देनी होगी क्या चमण के तू लोट आया है भरे राजदरबार में संसनी फैल गई चमण के तू चमण के तू लोट आया है उफ परहरी कबाब देव नागलोक में परवेश करने से पुर्भेर रोकना होगा, परहरी कबाब देव नागलोक में परवेश के सवी द्वार अतिसिक्र बंद करवादो जो आग्या नाग्गुरु भूत्पुर्व स्वर्गे सेनापती कुरुफ दूत के भ्राता अलिंग दंड को बुलाओ अलिंग दंड आग्या नाग गुरू अलिंग दंड चमड के तु लोटाया है उसे नाग लोक में परवेश करने से रोपना होगा चमड के तु नाग देव से अपना पर्थिसोद लेने के लिए लोटा है अगर उसे पता चल गया कि नाग देव इस समय प्रिथवी पर है तो उफ नाग लोक के राजा नाग देव और कुरुफ दूत के बिसे में जानने के लिए पढ़ें तिलिस्म देव और उसी पर थर्रा उठा संपुर नाग लोक नाग देव संदरे को भी लज्जा देने वाली नाग लोक के राजा नाग देव की सातोरानिया ये कैसी गर्चना थी चमड के तु चमड के तु लोटाया है उसी की ललकार थी ये हाँ लोटाया हूँ मैं तु नाग लोग से बाहर आता है नाग देव या मैं आऊ भीतर चमर के तु की जादो ही सकती ले देख मैं ही आ गया भीतर चमर के तु भीतर घुस आया है बीसमान छोड़ो इस पर बीसमान चमर के तु से टकराएं ओ अब ये बीसमान मेरा कुछ नहीं विगार सकते बचो इन जादो इन नेवलो से नेवले नाग लोग के परहरियों पर टोट पड़े जब तक नाग देव स्वैम अपनी मान से बाहर ना आ जाए तब तक बहाते रहो नाग लोग में खोन की नदी उफ नेवले नाग लोग की रक्षा के लिए हमें इनका मुकाबला करना होगा घमसान योच छिड़ गया नेवलो और नाग लोग के सैनिकों में हिस, खच, फू, आ अलिंग देंड, फैर जा दोस्ट चमर के तू आज तू मेरे हाँ तो मारा ही जाएगा अलिंग देंड का सर्प बाजू चमर केतू के पाउं से लिपड़ गया चमर केतू का हाथ हवा में लहराया खच, आ अब दोनों, अब दोनों थे आमने सामने अलिंग देंड, मेरी तुमसे और तुमारे सैनिकों से कोई सत्रुता नहीं है मुझे केवल नाग देव से बदला लेना है लेकिन आज जो भी मेरे राह में रुकाउट बनेगा मैं उसे खत्म कर दूँगा चमर केतू, महराज नाग देव यहाँ नाग लोक में है ही नहीं किन्तू, अगर वे यहाँ होते भी तो मैं तुमें वहाँ ना पहुँचने देता क्या, नाग देव नाग लोक में नहीं है अब बचा, अलिंग देंड का वार ओ, चमर केतू ने अगले ही पल अलिंग देंड को दवोच कर उचाल फेका मैं यहाँ सिर्प नाग देव की तलास में आया था उसे मारने के बाद मैं फिर यहाँ आऊंगा ओ, चमर केतू ने एक सर्प सैनिक को दवोचा और उड़ चला बचाओ, ओ, वो पर हरी कवाब देव को उठा ले गया है दूसरे ही पल, चमर केतू जादू इनेवलो सहीत वहां से गायब हो चुका था वो हमारे एक सैनिक को उठा ले गया है कवाब देव से वो महराज नाग देव का पता पूछ सकता है नाग गुरू बहुत बुरा हुआ ये और फिर सिगरही कवाब देव की लास मिली नाग देव पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं उधर प्रित्वी पर नाग देव तिलिस्म देव बन चुका है तिलिस्म देव को कहा ढूड़ना तिलिस्म देव को कहा ढूड़ना मैं इस विसाल प्रित्वी पर कास उस सर्पमानों को ये भी पता होता कि तिलिस्म देव के रोप में नाग देव प्रिच्वी के किस कोनों में मौजूद है चलते छलते छलते ठिटक कर रुग गया चमण के तू ओ नगर में परवेश से पुर्व मुझे अपना वेश बदलना होगा अन्य था बेकार ही ये प्रिच्वी बासी मेरे हाथ तो कीड़ों मुकोरों की तरह मारे जाएंगे चमण के तू नगरी में परवेश कर गया यहां तो किसी उत्सो की तेयारी जो रो सो रो से चल रही है ओ इस मंदिर के संपूर्ण रास्ते पर पुस्प ही पुस्प बिखरे गए है लेकिन ये क्या मंदिर में कोई मूर्थी तो अस्थापीती नहीं है अरे ओ भीमूरे जन्दी कर महराज की सवारी आने वाली है तिलस्म देव के मूर्थी देखकर महराज उचलना पड़े तो मेरा भी नाम भीमा नहीं है रे बिटुआ तिलस्म देव? हर जातो जरा देखूं वाह तिलस्म देव ऐसे ही दिखते होंगे पता नहीं तिलस्म देव को सिर्प राचा अरजुन सेंग ने देखा है उन्होंने जैसे रूप चितर का बखान किया मैंने मूर्थी ढाल दी भगवान है तिलस्म देव अगर उन दिनों तिलस्म देव अरजुन नगर की रक्षाना करतें तो भेंकार राच्षस बिचितर दंत हमारे पूरे नगर को नर्मुंडो की घाटी बना डालता कुछ भी तो नहीं छीपा तिलस्म देव से कहां है ये तिलस्म देव? तभी बाहर सोर मच गया राजा अरजुन सिंग की जै महराज अरजुन सिंग जिन्दा बाद तो लो मोर्ती भी तैयार हो कई और महराज की सवारी भी आपहुँची है पुस्प वर्सा के बीच राजा अरजुन सिंग मंदिर की ओर बढ़ें तिलस्मी देव की जै, राजा अर्जुन सिंग की जै, जै जैकार के नारों से अकास गुन जुठा, राजा अर्जुन सिंग ने परजा को संबोधित किया, पिछले बरस आज के दिन तिलस्मी देव ने हमारे राजे पर आई बिप्ती से हमें छुटकारा दिलाया था, आज हम विधिवात उनके मूर्ती इस मंदिर में अस्थापित करेंगे तिलस्म देव जिन्दा बाद पढ़ें तिलस्मी देव सीरीज का एक बिसमेकारी कॉमिक नर्मॉंडो की घाटी जो कि हमारे चैनल पर पहले से अप्लोडेड है मूर्तीकार तिलस्मी देव की मूर्ती को संपुर्ण आदर के साथ यहां लाया जाए जो आग्या महराज भीमू वहां पहुँचा जहां मूर्ती गड़े थी उसने पर ये क्या मूर्ती गायब अरे भीमू मूर्ती कहां गई तिलस्मदेव की यहीं तो थी मूर्ती कुजदेग पुर्ब क्या बात है मूर्ती लाने में इतनी देर क्यों लग रही है मूर्ती गायव हो चुकी है मगर मूर्ती है कहां महराज मूर्ती गायव हो चुकी है क्या मूर्ती गायब हो चुकी तिलस्मदेव के मूर्ती गायब तभी गोंज उठा एक अठास उफ ये कौन है इसके हाथ में तो तिलस्मदेव के मूर्ती है अब इस मंदिर में तिलस्मदेव के नहीं चमर केतो के मूर्ते अस्थापित होगी चमड के तू, सुना नहीं तुम सबने, अब यहां अस्थापीत होगी, खुद मेरी मूर्ती नहीं, जै दिलस्म देयो, इस दुस्त की गर्दन उड़ा दो, मारो, मारो, उपस्तित लोगों में आकरोस उत्पन हो गया, मारो, मारो सैनिक, चमड के तू परवार करने के लिए आगे बढ़ें, कि तू, आओ, आगे बढ़ो, करो मुझ परवार, धुम, आ, इ, कड़ाग, अरे, मेरी तलवार, मेरी भी वो तलवार नहीं बनी, जो काटे चमड के तू की चमडी को, मिटी की बनी थी क्या मेरी तलवार हटो पीछे, मैं खुद ही करता हूँ अपने मूर्थी वहाँ परतिस्ठीत फैर जा दोस्ट सैतान, हम तुझे ये अधर्म ना करने देंगे ओ, राजा है तू, साइं, कर ये लो अपनी तलवार, तो इसे सीधा कर, मैं अपने मूर्थी अस्थापित करके आया सिग रही, बोलो चमड के तू की, जै तभी संसनाया भाला और तर, चटाक मूर्थी का तूटना अपसकून होता है, और ये अपसकून है तुम्हारे लिए महराज को यहां से ले जाओ, जल्दी, चमड के तू तुम सब की गर्दाने तोड़ देगा मूर्थी अस्थापना समारो, बदल गया चमड के तू के भैयम दहसत में भागो, ये मार डालेगा, ये मार डालेगा, नहीं तो, कहां भागो, मुझे तो चारत तरफ मौत ही मौत नजर आ रही है जिसे जीधर जगा मिली, जाचीपा, नगर हो गया सुनसान, सब जाचीपे कायर, मैं चाहूं तो इने, इनके मकान में घुसकर मार डालूं पर देखता हूँ कब तक चीपेंगे, घरों के भीतर सताएगा, उन्हें मेरा भै, और बाहर निकलेंगे तो सताओंगा, मैं खुद जल पीकर प्यास तो बुझालू जरा, गड़, गुलू, गुलू, तराउट आ गई गलेबे, खड़ाक घरों के अंदर कैद नगरवासी, ना जाने कौन है ये दुष्ट, कमबक, सक्तिसाली भी बहुत है, वरता सब मिलकर तो उसे पकड़ या मार ही डालते हैं एक एक संपुर नगर एक अजीब सी आवास से कौन दुठा, खर, ये कैसी आवास है, पता चला की, महराज, चमड के तु सो रहा है, ये उसी के खराटों के स्वर है, ओ, यही औसर है महराज, चमड के तु को इसी आवस्था में जाल फेकर बंदी बना लिया चाए, या वही मौत के घाल टुतार दिया जाए, बीस्वियो पैदल सैनिक, वे आवाज, बिल्ली से सदे कदमों के साथ, बढ़े उसकुएं की ओर, चारों तरब से घिर गया चमड के तु, और तभी उट खड़ा हो गया सैतान नागलोक का, फेको जाल, चमड के तु को मचली समझ दिया ह क्या, ये लो अपना जाल, चमर के तु पढ़ाई चीज को अपने पास नहीं रखता, आ, उफ, ये तो हम ही फस गएं, अब लटको कोई में बाल्टी की जगा, बूरे फसे, बचे कुछे सैनिक भागें और पहुँचे सीथे महराज के पास, क्या, धोका, ओ, महराज, इस प जाएगी, उफ, समझ में नहीं आता, इस संकट से कैसे छुटकारा पाया जाए, गुस्ता कि माफव महराज, अब तो इस संकट का एक ही हल दिखाई पड़ता है, वो क्या सैनिक, तिलसमदेव, जिसकी मूर्ती को आज मंदिर में अस्थापित किया जाना था, वाह, इस उध तिलसमदेव, इस दुष्च चमड केतों से हमारी मदद करो, तिलसमदेव, तो मुझे सक्ति दे, मैं इस चमड केतों को इसकी नानी याद करा दूँगी, तिलसमदेव, अगर तुम नहीं आये, तो स्री देवी की तुमारे साथ कट्टी हो जाएगी, आना तिलसमदेव, आ आ गया तिलसमे देव, ओ, उस मकान से आ रही है ये आवाज, तिलसमे देव मुझे सक्ती दो न, वो के तू किसी को बाहर नहीं निकलने देता, अवस्य पुत्री, तिलसमे देव हमें क्यों नहीं दिखाई पड़ रहे हैं, फिर इससे पहले कि तिलसमे देव की सक्ती सिरी दे वी में समा जाती, कड़ा, सैतान चमर के तू, आ गया के तू, तिलसमे देव जिसे चाता है, उसे ही दिखाई पड़ता है, तो मेरा संदे ठीक ही निकला, नाग देव, प्रिद्वी पर आकर तू मुझसे छीप नहीं सका, आखिर डोंडी लिया मैंने तुझे, चमर के तू मुझे तेरी मूर्ती देखकर ही पहचान गया था मैं, और तुझे बुलाने के लिए ही मैंने यहां आतंग फैलाया था, गंभीर हो ठाक तिलसमे देव का मुख मंडल, चमर के तू, तू यहां से, यहां भी अपनी दुस्टता से बाज नहीं आया, तेरी इनी दुस्ट पर इस डाको को और नाग लोग से बाहर निकाल दो, नाग देव, मुझे कोई नहीं पकड़ सकता, नाग देव की सकती से नहीं जीत पाएगा तू गद्दार, बिस्नु अस्तर अब भाग निकलने में ही भलाई है, मैं जा रहा हूं नाग देव, लेकिन एक दिन लोटूंगा, और तब सर्वपर्थम तुमें ही समाप्त करूंगा, फिर बनूंगा नाग लोग का राजा, इस दुस्ट को नाग लोग से बाहर निकाल दो, बिस्नु अस्तर, पांच बरस तक मैंने भी घोर तपस्या करके कहीं सकतियां हासिल की, मैं आज वो समय आ गया है कि मैं अपना प भलाई के लिए करने की कसम खाई है, और तुम मनावता का भी दुस्मन बन रहा है, अब देख, मेरी सकती पाकर ये छोटी सी बच्ची भी तेरे लिए काल बन जाएगी, ओ, ये त्रिव चमक, जा बेटी, इस दुस्ट से तकराने के लिए हमने तुमें जौला मुखे सकती ही है, ओ, क्या सच, अगले है पल, स्री देवी ने उचल कर चमर के तुपरवार किया, तड़ाक, पहले इस बच्ची से बिजय प्राप्त कर ले नाराधाम, फिर योद करेंगे, हम स्वैम भी तुस्से, मेरे जादोई नेवले, इसे पल में चबा जाएंगे, जौला मुखे सकती के लावे से भस्म कर दो इन्हें बेटी, जो आ गया तिलस में देव, लावा उबल पड़ा सिरी देवी के मुझ से, नेवलों में खलबली मच गई, इस सकती के बल पर योद करने आया था तुम से, नाग देव से तिलस में देव बनते ही इसे और अधिक सक्तिय अपरा पूरा नगर इकत्रित हो गया, ये चोटी सी बच्ची कैसे लड़ रही है इससे, सुना नहीं तिलस में देव की सकती है उसके पास, वो मारा, मा ये तो सिरी तो कमाल कर रही है, मैं तुझे मार डालूँगा, अब देखता हूँ कैसे बचाती है तुझे तिलस में देव की स ऐसे पठकनी खाई है तुने कभी, फाह, कमाल कर दिया चोकडी ने, राजा तक पी जा पहुँची, राजा तक पी जा पहुँची खबर, और रग को और तेख चलाओ, सार्थी चल दी, इधर सिरी देवी ने अपना धाकता हुआ पाउं, रख दिया चमर के दुखे गर्द अब तेरी आखरी सांस के साथ ही उठाओं के मैं अपना पाउं, आह, नहीं, और धन तोर दिया चमर के तुने, दुसरे ही पल, चारो ही तरफ हर सो उल्लास फैल गया, दुष्ट चमर के तु मारा गया, सिरी देवी जिन्दा बाद, फिर साबास बेटी, तुमने बड़ी ब कहां है तिलसमदेव? राजा अरजुन सिंग्गी आखों के समोख भिपर कठोके तिलसमदेव, हे तिलसमदेव, आपने एक बार फिर इस नगर की रक्षा की है, हम पर एक किर्पा और करो, हम पर एक किर्पा और करो, मंदिर अस्थल पर चलकर अपने मूर्ती को स्वेंप प भगवान भगवान वास करते हैं, राजन मूर्ति अस्थापना के बाद लोग मुझे भगवान कहकर मेरी पूजा करें, ये मुझे स्युकारन नहीं है, अगर मूर्ति अस्थापित करनी है, तो वहां भगवान विस्दू और मातालक्ष्मी की करें, जो अग्या जिन्दाबाद और इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है तो आपको ये वीडियो कैसे लगी अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो तो इस वीडियो को लाइक सेर कमेंट जरूर कर देना चैनल पे नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब कर और नोटिविकेशन को सेलक्ट जरूर कर लेना तो मिलते हैं आप से इसकी अगली कॉमिक्स में जिसका नाम है बारह घोडो का रत तब तक के लिए बाए